नमस्कार दो दिसंबर दो हजार उन्नीस सोमवार का अब देने का राशिफल किस तरह की गतिविधियां सामने लेकर आ रहा है इसकी संपूर्ण चर्चा लेकर हम आप सभी के सम्मुख यहां हाजर है उपस्तित है चंद्रमा पूरे दिन मकर राशी में ही दिराजमान रहने व बक्ष है श्रवण नक्षत्र की परिधियां रहने वाली है तो वहीं पर सस्थी तिति रहेगी शुरुवात मेश राशी के साथ में यहां पर आफिस के कामकाच के अंदर जो और एक आफिस की पूरिशन रहती है नहां आपके लिए जो भी दुविधाय बनी हुई थी और जो tensions बार बार सताने का काम कर रही थी यहां पर एक सबस्ट के ऊपर आप देखिये कि नवम स्थान के साथ में ब्रहस्पति का संबंध है दशम के साथ में चंदर्मा का संबंध है सुख और प्राकरम के साथ में दोनों ही ग्रहों का दृस्टी निक्षेपन है तो इस सबस् और administration की approach आपके साथ में बनी रहती है उसमें भी जो सयोग उपरी तबके के लोगों का मिलना चाहिए वो भी मिलता हुआ देखा जाएगा भाग की इस्ततियों में जहां हमारे लिए पिछले कुछ दिनों से एक थोड़ी सी कमजोरी और कमतरी बनी हुई थी वहाँ पर भी वर रहे थे वहाँ पर संकेत तो आपके पास में थे किन्तु आप खुद विश्वास करके नहीं चल पा रहे थे आज ये दिन विश्वास करने वाला है इस्ततियों के उपर भरोसा रखिये और जो circumstances आपको drive कर रहे थी उन परिस्तितियों से निकल कर इस्तितियों को आप कही न कहीं आगे लेकर जाने वाले रहेंगे ही रहेंगे प्रबंदन के साथ में जो भी महनभाव studies में जुड़े वो हैं उनके लिए भी position बहुत बैतर है आपको पूरे weekend यही चिंता सताते रही कि जौब की positions में क्या होने वाला है क्या इस्तितियां हमारे लिए गुमने वाली है इस्तान परिवर्तन तो नहीं है या फिर जो आपकी positions के उपर ही कहीं बाधाएं तो नहीं है वो सारी ही बाधाएं दूर हट कर जो एक specific clarity आपके समक्ष आनी चाहिए वो आती हुई देखी जाएगी और यह मालुम चल जाएगा कि हम अभी भी हमारे comfort के साथ में लगातार च पूरे तरीके से हमारी अठकी हुई है एक सपष्टता वहाँ पर आपके लिए देखी जा सकती है ग्रहस्त के साथ में जो भी मेश राशी परदान महिलाएं जूरी हुई हैं उन सभी के लिए कामकाजी जीवन को और ग्रहस्त जीवन को एक साथ में सम्भालना और वहां से यश और मान की प्राप्ति करते चले जाना वो भी संभावित स्तर के उपर संभावनाएं आपके लिए देखी जा रही है, निरविग्न तरीके से आप आगे बढ़ते चले जाएंगे, कुटुम्भी जनों के साथ में ये दिन ठीक बना हुआ है, जहां पर भी गफलतें और गलत फैमिया पनपी हुई थी, वो दूर होती हुई देखी जा सकती है, कला के क्शित्र विशेश के साथ में जिन भी महानुभावों का जुडाव है, त्वरित गती से उनके लिए एक सय सयोग की स्तती बनती हुई देखी जा सकती है, और उसी सयोग के आस्ताधार पर आप अपने कामकाज भी आसानी से आगे बढ़ाने वाले रहेंगे, कहीं भी विचलित नहीं हो, आप अपने स्तर के उपर चलते चले जाएं, तो ये तो एक स्तर है, hidden problems परिशान नहीं करने व होता है, और आज मेश राशी के महनुभावों के लिए वही स्ततियां बनी हुई है, चंताएं हैं, बाधाएं हैं, दोविधाएं हैं, तो उनसे एक बार टकराएं, हिम्मत के साथ में उनका सामना करें, आज इविका के साधनों के अंदर नुकसान नहीं है, कई बार व्यक् के अंदर जो सामने वाला व्यक्ति आप से जुड़ा हुआ है, उसको भी आपकी उतनी ही दरकार है, ये समझने की आवशक्ताओं के साथ में आप चलते चले जाएगा, वरशब राशी की अगर मैं चर्चा करूं, तो काम काज में भाग्ये का सहारा तो है, किन्तु जब हम के कहते हैं कि भाग्ये का सपोर्ट आपको मिलावा है, इसका आशे क्या है, कि आप जिस भी कर्म शीलता की तरफ जाएंगे, वहाँ पर फर्चूंस आपका फेवर करने वाली रहेगी, किन्तु काम काज और कर्म शील व्यक्ति को खुद को होना पड़ेगा, और उसी के आध आँवा था, क्लैरिटी नहीं आपा रही थी, ये दिन आपके लिए इस पस्ट ताके, संकेत, मात्र सामने लेकर आता हुआ, देखा जा सकता है, अभी अभी आपने सेल्फ एम्प्लॉयमेंट का रुख करना शुरू किया है, और उस तरफ आपने एक तरह से अपने टीम को उनको मोटिवेट करके रखिएगा, कई बार व्यक्ति अपने होसलों के साथ में ही परास्त होने का काम करता है, वो इस्ति इस सोमबार को आपके लिए बन सकती है, ये याद रखिएगा कि जब आप खुद गर से निकलें, खुद को मोटिवेट करके निकलें, व्यक्ति किस भी और इस तरह से मोटिवेशन पा सकता है 15 से 20 मिनट के लिए सकारात्मक हो सकता है मैं कई बार जब लोगों से मिलता हूँ तो कहता भी हूँ कि आप यहां से आदे गंटे का कोई मोटिवेशन नहीं लेकर जाएं आदे गंटे की स्थतियों के साथ में नहीं जाएं जो यह समय का पूरा चक्र है इसकी स्थतियों को समझें जाचें परखें और उसके बाद में उस समय के आğकलन के साथ में अगर आप चलते हैं तो जीबन भर सकारात्मक्ता बनी रहती है वही उर्जा है वही प्रोट्साहन है और वही आगे बढ़ने का प्रतिविम्ब मात्र है तो ये सारी इस्तियों को आपको जाचना चाहिए परखना चाहिए जोतीशिय विधाओं के साथ में गर बात करूँ तो ब्रहस्पती अस्टम के साथ में चंदरमा नवम के साथ में संबंद बनाएवो हैं सेकिंड और थर्ड के उपर इनका द्रस्टी निक्षेपन है तो इसी वज़े से कुटुम भी जनों के साथ कोई भी कामकाज को आप आगे बढ़ा कर तुरित इस तर के उपर करना चाहिए किन्तु विदेश संबंधी कतिविधियों के भीतर कोई भी तुराव था परिशानी थी वहां क्लैरिटी आने के संभाव ना आपके लिए रहेंगी ही रहेंगी मितुन राशी की अगर मैं चर्चा करूं तो यहां पर hidden problem सताने का काम कर सकती है विशेश तोर पर व्यापार में इसी वज़े से अगर आप service industry के साथ में जुड़े हुए हैं तो जो जो लोग आपकी इस service industry की chain के अंदर हैं उन सब को संभाल लीजिए productive approach के साथ में जुड़े हुए हैं तो उस productive team को पूरे तरीके से संभाल लीजिए manufacturing unit के साथ में जुड़े हुए हैं तो आप जो भी machinery संभन्दित काम काज है और उससे जुड़े हुए व्यक्ति विशेश की जो इस्तिया है structured process के अंदर उसका आंकलन करके चलने का प्रयास आपको करना चाहिए तो आप पाएंगे के hidden problems को काफी हद तक आप अपने लिए कम करके आगे बढ़ने वाले हो चुके हैं एक संकेत मात्र तो ये है तो वही पर दूसरे स्तर पे ग्रहस्त जीवन में जो बाधाएं आ रही थी आज उसको सुलजाने का प्रयास आप बहुत महत्वपूंट स्तर के उपर नहीं करें क्योंकि जो आप communicate करेंगे वो दूसरे ही शब्दों के अंदर अगले व्यक्ति विशेश के पास में पहुंचने का काम करेगा तो वहां से भी थोड़ा सा आपको ध्यान रखने की आवशकताएं रहेंगी ही रहेंगी ये तो एक सपस्ट संकेत मातर है तो वही पर communication के फील्ड के साथ में जुड़े हुए मानुभाव भी उतावले पंसे बचेंगे जल्द बाजी से जतना बचकर आप चलेंगे उतना ही खुद के लिए एक सपस्टता रखने वाले रहेंगे आप अगर textile industry, footwear industry या फिर leather industry के साथ में या किसी भी seasonal business के साथ में जुड़े हुए है purchasing को थोड़ा सा रोक कर चलाने का प्रयास आज आप कीजिएगा संतान पक्ष की और से थोड़ी सी चंताएं और बाधाएं रह सकती है किन्तु जो व्यापारिक स्तर के उपर आपने बहुत पहले निर्णे लिये थे आज वो निर्णे फलीभूत होकर आपको परिणाम देने वाले भी रहेंगे वहां से आप सपस्टता के साथ में आगे बढ़ने वाले हो सकते हैं कहीं भी चंतत और वेचलित होने की जरूरत रावशक्ता हैं आपको नहीं है यह आप ध्यान रखेगा किन्तु कोई भी कोट कचारी संबंदित मुकदमा आदी चल रहा था वहां पर भी आपको थोड़ा सा एक तरह से पूलिशन्स को सावधानी के साथ में लेकर चलने के जरूरत कहीं जा सकती है वेर्थ के वाद, विवाद को और जड़ा बढ़ाने से बचना चाहिए आपको कर कराशी की मैं गर चर्चा करूँ तो व्यापार में जो उन्नती आपके लिए पिछले दिन बनी हुई थी वो आज भी बनी हुई है भावक होकर जो निरणे हमको पिछले दिन नहीं लेने थे आज भी उसमें और अधिक एक तरह से बचाव करके चलने का हमको प्रयास करना चाहिए प्रथम स्तर के उपर तो स्थती ये रही किन्तु उदर संबंधी व्याधियां स्वास्ति संबंधिक शेत्र वशेश के अंदर सताने का काम कर सकती है वहाँ पर खानपान जैसे भी एक तरह से जो शादी विवाह की सीजन के आसपास की पूरिशन्स होती है देखती का खानपान कई बार बेगड़ने का काम करता है तो वहाँ पर भी थोड़ा सा आपको ध्यान रखने की आवशकता है रहेंगी ही रहेंगी ये तो रही एक बा या फिर आप अपने एक्सपीरियंस के साथ में किसी भी विद्या को लेकर चले हैं और उसी विद्या के आधार पे खुद को और अधिक एक्स्प्लोर करना चाहते हैं तब भी आसानी से बढ़ने वाले आप हो सकते हैं बिचलित होने की कत्तही आवशकता नहीं है इंपोर् स्थान के साथ की पूरिशन है और लिक्विडिटी के हाउस के साथ में जुड़ी वी जो पूरिशन्स है इन तीनों ही फ्रेम्ट के अंदर स्पैसिफिक एप्रोच में वो इस्तती आपको आगे बढ़ाने वाली कहीं जा सकती है निरडायक स्थर के उपर प्रगतिशील रह और अपने कामकाच को आगे बढ़ाने वाले रहे ही रहें रेणब देना हो या लेना हो आप उस और जा सकते हैं कहीं भी किसी भी व्यक्ति विशेश की जरूरत में मदद करना आपके लिए लंबे समय तक उस रिष्टे में एक नई खुश्बू को महसूस करने के समान रहे था उस व्यक्ति विशेश से भी जो एक तरह से एक्स्पोज होने वाले उनकी बूरिशन होती है वो सामने आएंगे और एक स्पस्टता के संकेत देखे जा सकते हैं नौकरी लंबी समय से लग नहीं पारी थी और अभी अभी आपका एक तरह से इंटरव्यू का आफर आया ह उद्वैलित स्थियों को एक तरफ रखके क्लारिटी के साथ जाने का प्रयास करें पुर्जोर विजय श्री आपका वरण करने वाली रहेगी ही रहेगी ग्रहस्त के साथ में जुड़ी हुई महिनाओं के लिए आज का ये जो दिवस अंतराल है इसके अंदर की स्थियों मे थोड़े से वाद और विवाद आ सकते हैं बले ही कुटम वीजन हो उनके साथ बले ही नौकरी पेशा इस्तर पर हो उनके साथ थोड़ा सा संभल कर चलने का प्रयास आपको करना चाहिए तो ये तो रही करक राशी की स्थियों संग राशी की अगर मैं चर्चा करता हूँ त तो सरवर्थम जो भी मौसमी रोग होते हैं पिछले दिन भी उनकी स्थियां बनी भी थी आज भी आप खुद को संभाल कर चलीगा तो जो 25-27 दिन का अमतराल रहेगा उसके अंदर स्वास्ते की स्थियां उस लिवल के ओपर हमपर होने वाली नहीं रहेगी विशेश तोर पे मौसम जनित वैवस्ताओं के साथ में कला के खशाप जुड़े हुए महनुभावों के लिए कुछ सैटबेक्स की पूजिशन सामने आ सकती है आप अपनी कला पर विश्वास करें आप अपने होनर पर विश्वास करें दूसरी जो भौतिक वाली स्थियां होती है वो आ भी दर उदर करने का आपको प्रयास नहीं करना चाहिए चोटी सी मिस्टेक आई या चोटे से सेटबेक आई उसको जीवन के अंदर आधार मान कर नहीं चलें व्यक्ति एक दिन हारता है यह प्रतियक स्तर पर देखता हूं एक दिन की हार को पूरे जीवन के साथ में तो उससे थोड़ा सा बाहर निकलने की आवशक्ताएं आपको रहेंगी इस समय की पूलिशन का आदर करके चलना चाहिए एक दिन अगर हार मिली भी है एक दिन सेटबेक मिले भी है तो हमने जो हुनर अविकसित किया है उसके साथ में चलने का प्रयास हमको जरूर करना चाह की जा सकती है कोई भी नरनाय करण अगर आपको अपने कामकाच के अनुसार लेना है और बैंक की तरफ आप जो है रुख करने वाले हैं किसी वेक्ति विशेश के साथ में जो की परीचे में है उस तरफ रुख करने वाले हैं कोई दिक्कत और पर परिशानी नहीं है हामी की इस्ततियों के इस्पस्ट संकेत दिख रहे हैं किन्तु खर्चों के उपर नियंतरन लगाना उस इस्तर के उपर संभव दिखाई नहीं दे रहा है भाग्ये का सपोर्ट बना हुआ है वहाँ पर कोई भी कमी नहीं है किन्तु जो एक अग्याद भए रहता है वो थोड़ा सा परिशान करने वाला आपको रहेगा एजुकेशन के लेवल के साथ में चल रहे है महानुभावों के लिए सक्षा संबंध ही गतिविधियों में और वो भी टेक्निकल एजुकेशन के साथ में जुड़ रहे महानुभावों के लिए और सपस्त संकेत मिलने वाले रहेंगे ही रहेंगे कन्या राशी की अगर मैं यहां चर्चा करता हूँ तो जो आपका कैलिबर है वो अब निखर कर आना शुरू होगा इस दिवस के साथ में और इस पूरे महीने की गतिविधी के साथ में एक जो आपको initial click मिलना चाहिए वैसे भी कहा जाता है आप marketing के साथ में जुड़े हैं, service industry के साथ में जुड़े हैं, business के साथ में जुड़े हूँ है initial click अगर महीने की शुरुवात के अंदर ही मिल गया तो आपका break even point जो business के अंदर चलता है प्रतियक मंत के basis के उपर और service के अंदर जो initial start मिलना चाहिए वही अगर बहुत अच्छा मिल जाए तो व्यक्ति के लिए पूरा ही महीना एक सुखत स्तिती के साथ में निकलता है comfort zone बना रहता है तो यहाँ पर बहुत बहतर positions है share market के साथ में जुड़े हुए महनुभावों के लिए मैं आकस्मिक धनलाब से इंकार नहीं कर रहा हूँ आप वहाँ पर जा सकता है बहतरी के साथ में stock की positions को relate करते हुए आप बेहद अच्छे तरीके से आगे बढ़ते चले जाएंगे creative field के साथ में studies चल रही है कलाक एक्षेत्र विशेश के साथ में studies चल रही है या फिर financial positions के साथ में आपकी studies complete होने की तरफ अग्रसर है job search कर रहे हैं तो जो आसपास की acquaintances है वही से offer निकल कर आपके समक्ष आ सकते है बले ही चोटे स्थर के उपर किसी position को join करना हो किन्तो आगे बढ़ने का प्रयास आप जरूर करते चले जाएएगा जिन भी भेलाओं ने conceive कर रखा है उनके लिए ये दिवस विशेश कोई जादा देक्कत और परिशानिया लेकर नहीं आ रहा है किसी भी regular check-up आली के लिए आप जाना चाहते हैं जानेगा कारे नहां से कर सकते हैं चमक दमक संबंदी फील्ड के साथ में जुड़े हुए हैं अगर आप और निरनायक पर्चेजिंग अपनी शॉप के लिए करना चाहते हैं अपने बिजनस की पूरिशन के साथ में करना चाहते हैं आसानी से बढ़ने वाले हो सकते हैं और यही पर्चेजिंग longer term के उपर आपको benefit देने वाली भी रहेगी यह तो रही एक बात तो वहीं ग्रहस्त जीवन के साथ में जो support मिलना चाहिए कुटुम्भी जन थोड़े से विद्रों में है और ग्रहस्त जीवन का support मिल गया तो व्यक्ति अपने कामकाज को और अपनी professional life को बहतर तरीके से एक achievement की इस्तिकी तरफ लेकर जाने वाला रहता ही रहता है वो position आपके लिए यहाँ पर बनी हुई है तो उसके साथ में चलते चले जाएं कोई भी agriculture संबंदी कामकाज है वोमी संबंदित कामकाज है वहाँ पर भी तिवर्ता आपके लिए बनी रहने की संभावनाएं दिखाई दे रही है तुलाराशी की मैं अगर चर्चा करूँ तो यहाँ पर सर्व पर्थम जो आजिविका के साधन मौजूद थे उनको खोने का डर सता सकता है यह अग्याद भई आपके साथ में केरी करके चलेगा किन्तु कोई भी संकेत आपको अपनी कंपनी से अपने व्यापार के साथ में मिल रहे हैं इनीशिल इंडिकेशन के साथ में आप चल रहे हैं जहाँ पर अब कहीं न कहीं हमें नए रास्ते भी parallel approach के अंदर develop करने की requirement है तो आप ये मान कर चलिएगा कि उस और कारे करने का एक समर्त समय अब आ चुका है अपने क्षमताओं को फिर से निकारने का मांजने का काम कीजिए खुद को comfort zone से निकालने की preparation करने के लिए जो एक तरह से mental positions को prepare करना होता है उस और भी आप कारे करना शुरू कर सकते हैं जिससे कई बार जो अग्याद भय की शकल होती है वो भय का निरुपन लेती है और वहीं से अमारे लिए positions आती है कि ये negativity आ सकती है तो उसको पहले से ही दूर हटाने की तरफ हमें काम जरूर करना चाहिए वियाफरिक स्थर के उपर में बात करूँ तो थोड़ा सा कामकाज और विवस्तित रहने की समभावना है डिमांड और सप्लाई के साथ में जुड़े वो हैं तो आप ये देखिएगा कि किस वस्तु विशेश की डिमांड है मौनोपली की साथ में आप चल रहे है उस आइटम की दरकार आप से ही रहती है मार्केट को और आप पूर्ण रूप से उसकी सप्लाई करने वाले नहीं है तो इसके अंदर जो एक समेट्री की कमी रहती है उस और आपको सोचने का प्रयास जरूर करना चाहिए जिस बात को बहतर तरीके से समझ कर चलने का प्रयास आप करते है चले जाएएगा एक बात तो ये रही तो वहीं दूसरे स्तर के उपर एक महत्पूंट स्तिय और है जिसको समझना यहां पर हमारे लिए आवशक है अगर आप एगरी कल्चर संबंधी कामकाच के साथ में जुड़े हूँ है उसमें कोई भी खरीद फरोक्त की तरफ जाना चाहते है या एक नए लेवल को अचीव करने की तरफ बढ़ना चाहते है तब भी जो इनीशिल बेसेस के उपर हमारे लिए शुरुवात मिलनी चाहिए वो बहतर तरीके से यहां पर बनी रहेगी प्रबंधन संबंधी कामकाच के अंदर सोल बेसेस के उपर निरने लेने से बचें कई बार वेक्ती जल्दबाजी के अंदर अपने बूते ही सिगनेचर कर देता है निरने ले लेता है और फिर कई बार फैबरिकेटिट स्टप के अंदर जो अक्षेब वाली पॉलिशन्स होती है जो उटे आरोप परतियारोप वाली स्तिती होती है वो सामने आती है बच कर चलने का प्रयास वहां से आप करते चले जाईएगा जॉब में चेंजिस फ्रस्ट्रेशन के साथ में सामने लेकर नहीं आएं उससे बचने की कोशिश आपको जरूर करनी चाहिए वरश्यक राशी की मैं गर यहां चर्चा करूँ तो जो संभाबनाएं आपके लिए क्लेशिस के साथ में निकल कर आ रही थी आपको लग रहा था कि आज तो आफिस जाएंगे और भेंट की जगे उस व्यक्ति विशेस से बिढ़नत हो सकती है खुद को पहले से ही उस मेंटल सेट के साथ में लेकर जाएए कि आज किसी से विवाद नहीं करेंगे आज जुबान के अंदर वले ही थोड़ी सी डिप्लोमेसी के साथ में एक मर्दुभाशिता रखनी रहे उसको लेकर जाएंगे तो जो कई बार परिशान करने वाले स्तियां होती है उससे निकला जा सकता है आज उर्जा बहुत अच्छे से बनी हुई है आज भाग्ये का सपोर्ट है आज आप कर्मशील रह सकते हैं यह याद रखेगा किसी भी व्यक्ति विशेश की कही कही चोटी सी बात से खुद को पूर्ण रूपेंड डिस्टरब करके परिशान करने वाले नहीं होंगे तो आपके लिए बहतरी बनी रहेगी यहाँ पर यह गोर करने लायक बात है कि कई बार व्यक्ति अपने कई गंटे दिन के किसी एक बात की वज़े से बिगाड़ देता है और मन में व्यतित होता चला जाता है अगले व्यक्ति का उदेश सफल सद्ध मत होने दीजिए अगर उसका इरादा आपको परिशान करने का है तो उसकी बात को आप नजर अंदाज कीजिए इग्नोर कीजिए इग्नोरेंस की पूजिशन को जब व्यक्ति सामर्थिवान हो तो साथ में लेकर चलना चाहिए वही स्त्थिए आपके लिए बनी हुई है किंतो आप यहाँ पर पाएंगे के जो हमारा कामकाज है उसमें प्रतियक स्थर के उपर जो जो लोग कामकर रहे हैं उन सबकी पूजिशन को हम संभाले हैं और उसके बाद में अपने कामकाज को एक नई रफतार देने की शुरु थे सामने लेकर आता हुआ दिखाई दे रहा है एक बात तो ये रही तो वहीं पर जो ग्रहस्त जीवन के अंदर कई बार सपरिशन तक की पूरिशन आ जाती है आज आप उस इस्तर को सौर्ट आउट करने की तरब जा सकते हैं बात बहुत छोटी सी थी किन्तो उसने विकराल ले लिया तो उस इस्तर के उपर आपके लिए समझाईश भरी स्ततियां सामने निकल कर आ सकती है और वहीं से आपके लिए कल्कुलेटिव अपरोच के अंदर क्लेरिफाई भी होती हुई देखी जा रही है अगर आप स्पोर्ट्स परसनलिटी है अगर आप किसी भी फेस व चाहिए आपको धनुराशी की मैं अगर चर्चा करूँ तो यहाँ पर सर्व पर्थम फाइनेंशल लेवल के उपर प्रोग्रेस रहेगी जो लंबे समय से साड़े साती के मध्य अंतराल के साथ में चल रहे है महानु भावों के लिए एक क्लैरिटी नहीं बन पारी थी वो क जीविका के साधन वहीं सविकसत हो रहे हैं तो आप आएंगे कि वर्धी की पूरिशन्स बनी हुई है एडन प्रोब्लम्स उस लेवल के उपर परिशान नहीं करने वाली है सिक्षा के अंतराल के साथ में जुड़े हुए महानु भावों के लिए ये दिन बहतरी की एप्र पून रूप से एक स्तर के उपर मौजूद हो मजबूती के साथ में खड़ा हो तो आपको imagination के साथ में काम को टालने की प्रवर्तियों के साथ में बचना चाहिए अगर आपके सामने चार्टिंग हो जैसे कि हम तो इन बारही भावों के साथ में चार्टिंग को एक तरह से mental फ्रेम में लेकर चलने का काम करते हैं तो आप ये पाएंगे कि धनूराशी की जो इस्ततियां है वो इस पस्ट तौर के उपर शनीदेव के साथ में जुड़ी हुई है और दस्वी द्रिस्टी से शनीदेव दशमस्थान कर्मस्थान को देख भी रहे हैं तो उस इस्तर के बचने का प्रयास आपको करना चाहिए और फिर आगे बढ़ने की और आपको कंतब विशिल होना चाहिए ये ध्यान रखें आप अब चर्चा मकर राशी की शत्रु परिशान नहीं करने वाले हैं और जो हमारे कुटुमबी जनों के साथ में कोई भूमी को लेकर विवाद चल रहा था या अन्य कोई ऐसा विवाद था जिसका सॉल्यूशन नहीं बन पा रहा था थोड़ा आसा व्यक्ति विशेश को जुकने की आवशकताएं थी सामर्थ्यवान ही जुकने की इस्ततियां भी प्राप्त करके आगे चल पाता है क्योंकि वो भैभीत नहीं होता आज आज आप निर्भए हैं लगातार अपने कामकाच की और अग्रसर रहें और यही निर्भए की अवस्थाएं जो है आपके अंदर पूरे तरीके से प्रस्पूर्टित होकर जौब में कहीं भी समस्या आ रही थी तो उसको भी सौर्ट आउट करवाने की तरफ लेकर जाएग कि यह बात मुझे कही गई है और मुझे विश्वास नहीं होता है तो आपको मालूम चल जाएगा कि ऑफिस पॉलिटिक्स में जो एक तरह से आपको जबरदस्ती गसीटा जा रहा था उससे दूर होने की पूलिशन साबको मिल गई है एक स्तर के उपर बात तो यह है ध्यान रखेगा confidence और और confidence में तोड़ा सा बचकर चलें सिक्षा के साथ जुड़े हुए मानुभावों के लिए यह दिन बहतर है education के field के साथ में जो भी लोग बने हुए हैं वो कोई भी परिवर्टन करना चाहते हैं जा सकते हैं उस और जो डर और परिशानिया कई बार ग हुम बराशी की अगर मैं यहाँ पर चर्चा करता हूँ तो सरव पर्थम जो व्याय की positions है वो हलके फुलके स्तर पर आज परिशान करने वाली रहेगी बले ही आपका business हो, job की positions हो, कुछ ऐसे खर्चे निकल कर आ सकते हैं जिनका कहीं भी ओचित नहीं था, परिशानियों का स देखे जा सकते हैं, एक संकेत तो यह है, तो वहीं पर service industry के साथ में आपका जड़ाव है, बले ही job को लेकर, चाहे business को लेकर growth की positions देखी जा रही है, किन्तो ये भी ध्यान रखे हैं आप कि कोई भी office politics का आप शेकार नहीं हो जाएं, किसी भी व्यक्ति विशेश के उपर, क कोई भी कामकाज का पूरा दारोमदार रखकर आपको नहीं चलना चाहिए, जो एक तरह से ताला चाबी का सद्दान्त है, एक चाबी खुद के पास में भी रखे हैं, यानि कि कोई भी कामकाज है, उसके key aspect जो होते हैं, वो हमारे पास में भी रहें, किसी भी व्यक्ति अंदर आप जो भी नड़ने लेंगे, आगे जाकर वो reflections में आने वाले रहेंगे ही रहेंगे, मीन राशी की अगर मैं चर्चा करूं, तो यहाँ पर लाव की portions बहुत बहतर तरीके से आपके लिए देखी जा सकती है, एक बात तो आप ये ध्यान रखिएगा, तो वहीं जो क सफलता नहीं मिल पाई थी, विफलता भी नहीं थी, किन तो संगर्श थे, व्यक्ति जब बी संगर्श की positions में होता है, तो उसको कई बार विफलता देता है, और कहता है, किन्तो वो विफलता नहीं है, वो अभी तक संगर्श है, और clarity के साथ में आपके लिए पौरिशन को create करने वाले रहेंगे यह रहेंगे जौब में नई opportunities आ सकती हैं उन opportunities का फायदा उठाएं लंबे समय से कोई रुकावट थी 12 थी clarity आ सकती है कोई नरणायक meeting हो या फिर कोई भी आपके सामने offer आया हो जिसने आपको बहुत अलिक फैसिनेट करके रखा हो clarity वहाँ पर भी मनी रहे गी आसानी के साथ मैं तो ये था 2 लिसंबर 2019 का देनिक राशिफल ऐसे ही चर्चाओं के साथ में हम समय दर समय उपस्तत होते रहेंगे धन्यवाद और हरदय से आभार